हाज में आप लोगों के साथ साबुदाना किचडी की रेस्पी सेयर करने वाली हूँ यह नवरात्रे और व्रत में खाया जाता है एक फलाहार होता है तो रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजिए और आप भी ऐसे मोतियों जैसे खिले-खिले साबुदाना किचडी घर पे पना पा है तो प्लीज चैनल को लाइक सेयर और सब्सक्राइब जरूर कीचे और इसे बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए ताकि आने वाले सभी रेस्पी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए तो चलिए रेस्पी स्टार्ट करते हैं सबसे पहला ट्रिप है कि सबसे प पानी इसमें थोड़ा जादा हलका सबसे डूप जाए इतना ही पानी लिया है और दो तिन घंटेक सोक करने के बाद यह देखिए सारा पानी सूक चुका और अलग-अलग हमारे साबुदाना है आईए अब इसकी टेंपरिंग रेडी करते हैं तो यह मैंने पीनट ओल लिया नहीं चाहिए हलका सा यह तड़कने लगे उसके बाद हम इसमें पोटाटो डालेंगे जो मैंने क्यूब्स में कट करके रखे हैं यह कच्छे आलू है रॉप टाटोज है उबले हुए नहीं है बस इन्हें हमें हलका सा इन्हें हमें कुक कर लेना है ताकि यह सौफन हो बस यह 1-2 मिनटी लगता है और यह देखे हमारे आलू है वो भी पक चुके है यह देखे मैं इसको तोड़कर आपको दिखा रही हूँ बस ही रेडी है तो इसके बाद हम इसमें टोमैटो डालेंगे तो यह देखे टोमैटो मैंने हाफ टोमैटो को चॉप करके चोटे-चो स्टार्ट हो जाता है यह देखियो यह गल चुका है बस आई अब हम जो हमने जो सोक करके साबुदाना रखा ता उसको डाल देंगे यह देखिए हमारे साबुदाना अभी से अग्दम अलग-अलग-अलग रहे हैं चिपके उए नहीं है तो एकदम स्टिकी नहीं होंगे जो थोड़ा भी पानी नहीं है, पानी अगर होता है तो साफुदाना बहुत जल्दी स्टिकी हो जाता है, उसके बाद मैं यहां रोस्टेट पीनट डालूंगी, पीनट को रोस्ट करने के बाद हलका सा मैंने इसको क्रश्ट कर लिया है, और उसको इसमें हम मिला देंगे, बस और उसके थोड़ा सा मिलाने के बाद मैं इसमें कोरियांडर लीव्स डाल दोंगी, फानेली गटी होई, और उसके बाद हम इसमें लेमिन जूस डाल देंगे, वन टेबल स्पून और इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे, यह देखे, और साफुदाना अभी भी थोड अगर किसी को थोड़ा सा भी मीठा पसंद नहीं है, तो आप इसको स्केप कर सकते हैं, यह देखे, इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसे 30-40 सेकंड के लिए कवर कर दूगी, ताकि जो साफुदाना है, वो अच्छे से वेपर में भी पक जाए, बट यह स्टिकी एक साबुदाना किच्डी है, एक तम रडी है, खाने के लिए यह देखे, एक तम अलग-अलग और खिले-खिले हमारे किच्डी बनी है, साबुदाना की, बस इसको फ्लेम को आफ करेंगे, आई अब हम इसको सौफ करते हैं, तो यह देखे, हमारे क्विक, हेल्दी और बहुत साबुदाना किच्डी बन के रडी है, तो इसको ज़रू ट्राइ कीजिए इस नवरात्रो में, अपनी वरत में, और मुझे फीदबैक ज़रू शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में, तो मिलते हैं, ऐसी है मेरी एजी नेक्स रेस्पी के साथ, और प्लीज प्लीज अगर झाल, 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 झाल